सर्दियों में स्किन ड्राई, रूखी, बेजान सी हो जाती है और इस टाइम हमारे स्किन की एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। अगर आपका स्किन विंटर में बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है, खींचा खींचा महसूस होता है, स्किन से पपड़ी सी निकलती है, काला पड़ जाता है स्किन, बहुत सारे काले दाग धब्बे दिख रहे हैं, झाइयाँ की प्रॉब्लम हो रही है, अगर इनमें से कोई भी स्किन प्रॉब्लम आपके फेस पे है तो आज का वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। अगर आपका स्किन लूज हो रहा है, टाइम से पहले फेस पे बहुत सारे बारीक लकीरें दिखना शुरू हो गया है, तो इस रेमेडीज को यूज करने से आपका स्किन टाइट तो होगा, साथ में जो विंटर में काला पड़ गया है तो टैनिंग भी आसानी से रिमूव हो जाएगा। हेलो एवरीवन, आज आप लोग के साथ अपना सीक्रेट face pack शेयर कर रही हूँ, जो कि विंटर में मैं अपने फेस पर खुद लगाती हूँ, जिसके वजह से मेरा स्किन इतना ज़्यादा ग्लो करता है। जैसे ही विंटर आता है स्किन बूढ़ी सी दिखने लगती है, स्किन लूज हो जाता है, काला पड़ जाता है, मतलब अनेकों समस्या फेस पे देखने को मिलता है। यही स्किन समर में ग्लोइंग रहता है, हेल्दी रहता है, लेकिन जैसे ही विंटर आता है पूरी तरह से स्किन का बैंड बजा देता है और इस टाइम हमारे स्किन की एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। पर मेरी बहुत सारी बहनें ऐसी हैं जिनको कि खुद जानकारी नहीं है कि आखिर वो अपने फेस पर ऐसा क्या लगाएं कि विंटर में स्किन ग्लो करे, दाग धब्बे ना हो, स्किन काला ना पड़े। तो आपको परेशान नहीं होना है, आप लोग के लिए मैं अच्छी अच्छी वीडियो शेयर करती रहूँगी विंटर भर, और पूरे विंटर भर अगर आप मेरे होम रेमेडीज को यूज करते हैं तो इंजॉय करने वाले हैं फ्रेंड। तो ज़्यादा बातें हो गई है, देख लीजिए कि आखिर वो कौन सा जादुई face pack है जो कि मैं अपने फेस पर लगाती हूँ, जिसके वजह से मेरा स्किन इतना ज़्यादा चमकता है। सबसे पहले स्टेप में आपको ले लेना है एक चम्मच बेसन, ठीक है, जो चने का दाल होता है, एक चम्मच बेसन ले लेना है। बहुत सारे लोगों का अभी शिकायत होगा कि मेरा स्किन तो इतना ज़्यादा ड्राई है तो मैं बेसन नहीं यूज कर सकती, बेसन यूज करने से स्किन और ज़्यादा ड्राई हो जाता है। लेकिन इस तरीके से बेसन आप अपने फेस पे लगाएंगे तो आपका स्किन ड्राई नहीं होगा, साथ में विंटर में भी ग्लो करेगा। तो इस तरीके से बनाकर एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो एक चम्मच बेसन ले लेना है, इसमें आपको डाल देना है एक चम्मच दही यानी कि कर्ड। दही में भरपूर मात्रा में लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो कि स्किन के दाग धब्बे को हटाने में मदद करता है, साथ में स्किन को फेयर करता है, मॉइस्चर को लॉक करके रखता है, स्किन को ड्राई नहीं होने देता है। तो इस टाइम फेस पे दही लगाना काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो एक चम्मच दही ले लेना है, इसमें आपको डाल देना है पिंच ऑफ हल्दी, वाइट टर्मरिक मैं ले रही हूँ, अगर आपके पास नहीं है तो आप किचन का भी ले सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा हल्दी आपको नहीं डालना है। अब सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ आपको ले लेना है इसमें आधा चम्मच glycerine, जो कि आज का मेन हीरो है। glycerine एक ऐसी चीज़ है जो कि विंटर में अमृत समान है, स्किन को ड्राई नहीं होने देता है, साथ में जितना भी मैल होता है, टैनिंग होता है, आसानी से रिमूव कर देता है। तो आधा चम्मच इसमें glycerine डाल देना है, जो कि इस टाइम मैं अपने फेस पे बहुत ज़्यादा glycerine का यूज करती हूँ। स्किन को फेयर तो करता है, साथ में इतना सॉफ्ट हो जाता है स्किन की जितना भी मैं उसका तारीफ़ करूँ, पहले मैं भी अपने फेस पे नहीं लगाती थी, लेकिन इस टाइम मैं बहुत ज़्यादा अपने फेस पे लगा रही हूँ और गजब का रिजल्ट मिल रहा है फ्रेंड। तो अगर आप अपने फेस पे नहीं लगाए हैं glycerine तो ट्राई ज़रूर करिएगा आप लोग। दूसरी चीज़ आपको इसमें डाल देना है आधा चम्मच aloevera जेल। अगर आपके पास प्लांट वाला aloevera है तो ले सकते हैं, अभी मैं मार्केट वाला ली हूँ। मेरे पास भी प्लांट वाला aloevera है, लेकिन थोड़ा सा ठंड इधर ज़्यादा हो गया है तो आलस लग रहा है, तो कोई बात नहीं, फ्रेश aloevera भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। लास्ट में इसमें डाल देना है एक चम्मच गुलाब जल, जो कि स्किन को सॉफ्ट बनाए रखता है, विंटर में ड्राई नहीं होने देता है। आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप अपने फेस पे नहीं लगाते हैं तो ट्राई ज़रूर करिएगा, अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेगा। स्किन को तो बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देता है और ड्राई स्किन वालों के लिए तो ये अमृत है। और इस face pack का ये जान है जो glycerine है। तो इस तरीके से इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स आपको अच्छे से करना है ताकि आपके फेस पे अच्छा सा रिजल्ट आए। तो स्पून से एक मिनट के लिए मिक्स करिए। आप लोग को मेरे हर एक वीडियो में कुछ अलग देखने को मिलता होगा, तो प्लीज़ आप लोग मेरा सपोर्ट करिए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए फ्रेंड, ताकि मेरा भी थोड़ा सा हेल्प हो जाए। वीडियो को आप लोग लाइक नहीं करते हैं, आप लोग का एक लाइक अंदर से मोटिवेट करता है काम करने के लिए, तो प्लीज़ एक वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर किया करिए। तो face pack बन गया है, इसे फेस पे लगाना कैसे है और लगाकर कितने मिनट तक छोड़ना है, पूरी जानकारी आप लोग को इस वीडियो में मिलने वाली है, तो चलिए देख लीजिए। सर्दियों में हमारे स्किन की एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। वहीं पर जो लोग अपने स्किन की अच्छे तरीके से केयर नहीं करते हैं, अपने फेस के लिए कुछ एक्स्ट्रा नहीं करते हैं, उनका स्किन टाइम से पहले बूढ़ा दिखने लगता है और बहुत सारा स्किन प्रॉब्लम भी देखने को मिलता है। फ्रेंड, अभी आप लोग को मेरा आवाज़ थोड़ा सा भारी लग रहा होगा क्योंकि मेरा तबीयत नहीं ठीक है, लेकिन उसके बाद भी मैं आप लोग के लिए वीडियो शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ आवाज़ थोड़ा सा भारी लग रहा होगा तो इग्नोर करिएगा। तो इस face pack को लगाने से पहले आप अपने स्किन को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, जो कि मैं हर वीडियो में आप लोग से यही बोलती हूँ कि आप अपने फेस पे कुछ भी लगा रहे हैं तो स्किन आपका क्लीन होना ज़रूरी है। तो या तो गुलाब जल से क्लीन कर सकते हैं या तो रॉ मिल्क से। इस टाइम फेस को क्लीन करने का सबसे अच्छा तरीका है कच्चा दूध। थोड़ा सा रॉ मिल्क लीजिए, पूरे फेस पे लगाकर एक मिनट के लिए मसाज करिए और कॉटन से पोंछ लीजिए। रॉ मिल्क स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देता है, साथ में फेस पे एक प्यारा सा निखार भी आता है। स्किन को तो क्लीन करता है, साथ में स्किन को ड्राई भी नहीं होने देता है। तो ये सबसे अच्छा ऑप्शनल है, आप रॉ मिल्क से भी क्लीन कर सकते हैं या तो गुलाब जल से। तो फेस को क्लीन करने के बाद पैक को पूरे फेस पे लगा लेना है। लगा करके इसे आपको छोड़ देना है 20 से 25 मिनट के लिए। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे 30-35 मिनट के लिए भी छोड़ सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि ज़्यादा टाइम तक छोड़ेंगे तो आपकी स्किन को नुकसान पहुंचाएगा। अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो इस पैक को लगाकर आपको 30 से 35 मिनट के लिए छोड़ना पड़ेगा, तभी जाके आपके फेस पे गोल्डन निखार आएगा।
तो इस तरीके से पूरे फेस पे लगा लेना है। लगाने का तरीका भी मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ। मेरे फेस पे एक भी कोना छूटता नहीं है, जो कि आप लोग मेरे हर वीडियो में देखते हैं। मैं बहुत अच्छे तरीके से अपने फेस पे पैक लगाती हूँ। अगर आपके पास ब्रश है तो उससे भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे सबसे अच्छा लगता है अपने हाथों से लगाना। उंगली की सहायता से बहुत अच्छी तरीके से face pack लग जाता है। आप लोग को जिस तरीके से आसान लगे आप लोग अपने फेस पे पैक लगा सकते हैं। ड्राई स्किन वालों के लिए एक टिप्स मैं देना चाहती हूँ। अगर विंटर में आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है, काला पड़ जाता है, तो सिर्फ आपको एक काम करना है, ध्यान से आप लोग सुनिए। थोड़ा सा कोकोनट ऑयल लेना है, हल्का सा गुनगुना कर लेना है और पूरे फेस पे रात को लगाकर सो जाइए। सुबह उठने के बाद आपका स्किन ड्राई भी नहीं होगा और काला भी नहीं पड़ेगा। इतना अमेजिंग रिजल्ट देता है जो कोकोनट ऑयल होता है। खासकर ड्राई स्किन वालों के लिए टिप्स है, अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो कुछ टाइम लगाकर देखिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो फाइनली फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कि पैक बिल्कुल भी सूखा नहीं है। इसे मैं 20 मिनट के लिए छोड़ दी थी, लेकिन बिल्कुल भी ड्राई नहीं हुआ है, क्योंकि इस टाइम विंटर है और विंटर में हम अपने फेस पे कुछ भी लगाते हैं लेकिन वो सूखता ही नहीं है। कोई बात नहीं, ये अपना काम कर दिया है, अब इसे हटाना कैसे है। तो अभी मैं स्पून से हटाकर आप लोग को दिखा रही हूँ इस पैक को। आप ऐसे पानी से भी धुल सकते हैं, लेकिन पानी से धुलने के लिए आपको कौन सा पानी का यूज करना चाहिए, हल्का गुनगुना। इस टाइम इतना ज़्यादा ठंड पड़ रहा है और जो नॉर्मल पानी है वो भी बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है। तो फेस को धुलने के लिए कोई अगर आप अपने फेस पे ऐसा पैक लगा रहे हैं जिसमें कि थोड़ा सा ऑयल बेस है, तो उसको धुलने के लिए आप हल्का गुनगुना पानी का यूज करिए, लेकिन बार बार नहीं। ऐसा नहीं है कि दिन में तीन बार आप अपने फेस को धुल रहे हैं तो गर्म पानी से धुलिए, जी नहीं, आपका स्किन टाइम से पहले लूज हो जाएगा और फेस पे बहुत सारा बारीक लकीरें दिखने लगेगा। तो सिर्फ एक बार आप गर्म पानी से धुल सकते हैं, वो भी हल्का गुनगुना पानी से। ज़्यादा गर्म पानी फेस पे बिल्कुल भी मत यूज करिएगा। तो अभी मैं फेस को क्लीन करके आप लोग को रिजल्ट दिखा रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं कि फेस पे गोल्डन निखार आया है, इतना अच्छा रिजल्ट मिलता है। विंटर में ये पैक मेरा इतना ज़्यादा फेवरेट हो गया है कि वीक में दो तीन बार तो लगा ही लेती हूँ, इतना अच्छा रिजल्ट मिलता है। और जब कोई भी face pack हुआ चाहे कुछ भी हुआ, जब उसे अच्छा रिजल्ट मिलता है तो हम उसके दीवाने हो जाते हैं। तो उसी तरीके से मैं भी इस पैक का दीवाना हो गई हूँ। आप लोग भी ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आप लोग को किस टॉपिक पर वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।